गुड मॉर्निंग दोस्तों, और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। आज 25 सितंबर है, सोमवार का दिन है, राजस्थान चिकित्सा विभाग भर्ती है। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ा सवाल आपके मन में उछल उछल के कूद रहा है और उस सवाल की वजह से आप व्हाट्सएप पर जो है ग्रुपों में लड़ाई कर रहे हो। कोई कह रहा है कि भूतपूर्व सैनिक के जो पद है, एक सर्विसमैन के जो पद है वो नहीं मिलेंगे या फिर मिलेंगे, ठीक है। तो क्या कुछ नियम है उसके बारे में आपको बताऊंगा। और अभी ईसीजी डेंटल की जो एक सूची जारी हुई थी उसमें एक लाइन आई थी कि जो आपके पद है ex servicemen के, उनको आगामी वर्षों के लिए यहाँ पर बैकलॉग में रखा जाएगा, अग्रणित किया जाएगा। उससे आप टेंशन में आ गए, रिजर्व रखा जाएगा कि यार ये पद जो है अब ये तो अगले वर्ष के लिए चले गए हैं। तो मैं बता दूँ आपको, कार्मिक विभाग के नियम बताऊँगा, दो नियम आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। और आपको जो ex servicemen की पोस्ट है, भूतपूर्व सैनिक की जो पोस्ट है, वो आपको दोस्तों इसी साल आपकी मिलने वाली है। पहली बात तो ये है। तो यहाँ पर घबराने की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सच क्या है उसको पूरे विस्तार से यहाँ पर समझाने वाला हूँ। आपके मन में जो भी सवाल है वो सभी सवाल आपके मन में अभी ख़त्म हो जाएंगे फ़िलहाल के लिए तो, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि टेंशन लेना है। ये जो भूतपूर्व सैनिक के पद है अनरिजर्व के तीन सौ चौदह, एस सी के एक सौ अड़तीस, ये भर्ती है आपकी। नर्सिंग भर्ती की बात कर रहा हूँ, शिफू की राजस्थान की परमानेंट भर्ती जो पाँच तारीख को नोटिफिकेशन आया था, इसमें सात हज़ार बीस सात हज़ार बीस पद पर आपकी वैकेंसी आई थी। पहली बात तो ये है। और इसमें भूतपूर्व सैनिकों के यदि आप पद देखोगे तो तीन सौ चौदह अनरिजर्व के, एक सौ अड़तीस एस सी के, एस टी के एक सौ तीन, ओ बी सी के एक सौ इक्यासी, एम बी सी के तियालीस है और ई डब्ल्यू एस के सत्तासी है। यानी टोटल पद आपके यहाँ पर आठ सौ छियासठ पद है, पद है एक सर्विसमैन के। ये एक सर्विसमैन के टोटल कितने पद है आपके एक सौ छियासठ। तो काफ़ी सारे यहाँ पर लड़ाई झगड़े कर रहे हैं कि सर आठ सौ छियासठ पद है वो यदि इसके अंदर जोड़ लेंगे सात हज़ार बीस पोस्टों में, तो यहाँ पर हमारी पोस्ट तो वैसे ही बढ़ रही है। अब ये तो बच्चे वाला सवाल हो गया भैया, जिसको जानकारी नहीं होती उसी के लिए वीडियो लाया हूँ मैं, है ना। कितनी पोस्टें हो गई, छः सात आठ आठ, यहाँ पर सात हज़ार आठ सौ छियासठ पद हो गए। तो ऐसा नहीं है भैया, ये जो आपके आठ सौ छियासठ पद है एक सर्विसमैन के टोटल, ये पद इसी के अंदर जुड़े हुए हैं, इसी के अंदर जुड़े हुए हैं ये, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए अनरिजर्व के आपके तीन सौ चौदह पोस्ट दी गई है भूतपूर्व सैनिकों की, तो ये जो तीन सौ चौदह पोस्टें हैं ये आपकी अनरिजर्व की जो पोस्टें हैं टोटल इसी के अंदर जुड़ी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है मैं आपको बताऊँ एक नियम, ये जो पोस्ट है ex servicemen की ये आपको ही मिलने वाली है यदि भूतपूर्व सैनिक नहीं मिलेंगे तो। और नर्सिंग भर्ती के अंदर तो वैसे भी भूतपूर्व सैनिक कम ही होती है दोस्तों, टेंशन लेने वाले की टेंशन लेने की आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो पहला आपको खुशखबरी दे दूं, जो भूतपूर्व सैनिकों की पोस्ट है ये आपको ही मिलेगी। और दूसरी बात यह है, ये जो जो ये आठ सौ छियासठ पोस्ट है इनको आगामी वर्षों के लिए भी रखा जाएगा बैकलॉग के लिए, यानी आगामी वर्षों में भी नई पोस्टें निकले निकल के आएगी ये आठ सौ छियासठ पोस्टों पर ही, ठीक है। इस साल तो ये जो पोस्ट है ये तो आपको मिल जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि आठ सौ छियासठ पोस्टें इसमें से कम हो जाएगी, है ना। एक सवाल ये भी चल रहा है कि सात हज़ार बीस पोस्टों में से आठ सौ छियासठ पोस्टें कम कर दो भैया, है ना। दो लगभग छः हज़ार एक सौ पचास कुछ पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं आपको नियम समझा देता हूँ। ये देखिए डीओपी का नियम, राजस्थान चिकित्सा विभाग भर्ती भूतपूर्व सैनिक पद एक सर्विसमैन के पद मिलेंगे या नहीं, नियम देख लो। भूतपूर्व सैनिकों के पद आपके जुड़ेंगे, खुश हो जाओ दोस्तों। देख लो कितनी सीटें मिलेगी दूसरी कैटेगरी वाइज के अकॉर्डिंग 12.5%, ये नंबर याद रखिए। यानी डीओपी कार्मिक विभाग का नियम क्या कहता है उसको मैं आपको यहाँ पर समझाने जा रहा हूँ। और डीओपी में 7 दिसंबर 2022 को एक संशोधन किया था, जिसका नोटिफिकेशन ये देखिए मेरे पास अवेलेबल है, जिसको हमने हमारे TELEGRAM ग्रुप पर डाल दिया है। और इसी साल 27 फरवरी 2023 को भी एक नियम आया था, उसमें कहा गया था कि जो आपकी 12.5% सीटें हैं कास्ट के अकॉर्डिंग भूतपूर्व सैनिकों की, वो समायोजित की जाएगी, सामान्य पद्धति से भरी जाएगी इसी वर्ष, और उनको बैकलॉग के रूप में भी रखा जाएगा। ठीक है, आपको समझ में नहीं आ रही होगी चीज़ें। पहले ये देखिए, जो लाइन आई थी अभी ईसीजी डेंटल की एक लाइन निकल के आई थी, अभी जो आपकी सूची आई थी है ना, उसमें तो आपके टेंशन में आ गए आप सभी की जो भूतपूर्व सैनिक है और विशेष योग्यजन जो अभ्यर्थी है डिसेबिलिटी, उनकी जो आरक्षित सीटें रहती है उन सीटों को आगामी वर्षों के लिए अग्रणित किया जाएगा, बैकलॉग में रखा जाएगा। तो यहाँ पर कार्मिक विभाग का नियम क्या कहता है उसको मैं आपको समझाता हूँ। ये देखिए, 7 दिसंबर 2022 का ये नियम है। अब यहाँ पर क्या होता था दोस्तों, 17 अप्रैल 2018 यानी पहले एक काला कानून चलता था, है ना। 17 अप्रैल 2018 में एक नियम था, और वो उस नियम में क्या था, बीजेपी सरकार थी जब, और बीजेपी सरकार ने एक नियम निकाला और उसने कहा कि एक सर्विसमैन के लिए जो कुल वैकेंसी का 12.5% जो टोटल वैकेंसी का निकलेगा वो रिजर्व रखी जाएगी एक सर्विसमैन के लिए। यानी मान लीजिए आपकी 500 पोस्टें हैं तो 500 पोस्टों में से 12.5% सीटें जो है एक सर्विसमैन के लिए रिजर्व रखी जाएगी। तो यहाँ पे क्या होता था दोस्तों, बड़ा नुकसान होता था ओबीसी वालों को, एक सर्विसमैन वालों को, एससी एसटी वालों को, ठीक है। तो ये नियम के विरुद्ध थे। फिर उसके बाद कई धरने प्रदर्शन हुए, सरकार नींद से जागी, उसके बाद ये नियम निकला 7 दिसंबर 2022 का। इसमें क्या कहा गया, इसमें कहा गया कि सरकार ने कार्मिक विभाग डीओपी, डीओपी होता है कार्मिक विभाग, ठीक है, उसने एक अधिसूचना जारी की, नोटिफिकेशन जारी किया और उसमें कहा गया कि जो कुल पद होते हैं उसका 12.5% जो कुल वैकेंसी का हॉरिजॉन्टल रूप से पहले चला आ रहा था उनको प्रगवार कर दिया गया, हॉरिजॉन्टल उनका डिवाइडेशन किया गया जाति के अकॉर्डिंग। यानी जो टोटल पोस्टें रहेगी, मान लीजिए 500 पोस्ट है तो उनका 12.5% सीटें एक सर्विसमैन की हॉरिजॉन्टल रूप से जो है डिवाइडेशन कर दिया गया। और उसमें दो नियम बना दिए गए कि ये सीटों पे यदि एक सर्विसमैन नहीं मिलते तो इनको जो है नॉर्मल सीटों के द्वारा आपकी भर दिया जाएगा उसी भर्ती के अंदर, और उतनी सीटें अगले साल यदि कोई नई भर्ती निकलती है तो उसमें भी ये सीटें जो है दोबारा से नई सिरे से आएगी। <clears throat> समझ में आया होगा आपको, ठीक है। डिवाइड कर दिया गया। पहले होता था यही कि जो 500 पोस्ट पर भर्ती आई तो 500 पोस्ट का पहले 12.5% ये लिख देते थे कि ठीक है भैया 500 पोस्टें आ गई, अब 500 पोस्टों में से 12.5% हम तो जो है दे देंगे एक सर्विसमैन को। तो इससे नुकसान होता था ओबीसी वालों को, एससी एसटी वालों को, चूँकि ओबीसी वालों में सैनिक ज़्यादा मिलते थे, ठीक है। तो पहले क्या करते थे, ये एक सर्विसमैन को ले लेते थे। अब एक सर्विसमैन को ले लेते थे पहले तो पाँच सौ पोस्टों में से बारह पॉइंट पाँच तो एक सर्विसमैन को ले लिया। अब बची कुची सीटें जो बचती थी वो उनको डिवाइड डिवाइड कर देते थे ये ओबीसी के अंदर, एस सी एस टी के अंदर, अन्य कैटेगरी के अंदर। तो यहाँ पर जो है नुकसान होता था, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी जो नियम के विरुद्ध था, ठीक है। तो ये देखिए, इसमें फिर एक नियम बनाया गवर्नमेंट ने और नियम का नाम रखा गया, क्या रखा गया नियम का नाम? राजस्थान सिविल सेवा भूतपूर्व सैनिकों का आमेलन संशोधन, ठीक है। नियम का नाम तो यही था, राजस्थान सिविल सेवा भूतपूर्व सैनिकों का आमेलन संशोधन नियम रखा गया। और इसके अकॉर्डिंग इसमें क्या चीज़ें कही गई, इसमें कही गई भैया कि विनिर्दिष्ट भूतपूर्व सैनिकों के लिए रिक्तियों का आरक्षण सीधी भर्ती में प्रगवार होगा, यानी वर्ग के अकॉर्डिंग होगा, जाति के अकॉर्डिंग। और किसी वर्ग विशेष, वर्ष विशेष में पात्र और उपयुक्त भूतपूर्व सैनिकों की अनुप अनुप अनु अनुपलब्धता की दशा में उनके लिए इस प्रकार आरक्षित रिक्तियाँ सामान्य प्रक्रिया के अनुसार भरी जाएगी। ये देख सकते हो आपके सामने। अब डरने की बात नहीं है, कोई आपको नर्सिंग का नेता, कोई आपका ग्रुप का अभ्यर्थी आपको टेंशन दे रहा हो, समझा रहा हो कि यार ये सीटें तो अपन को नहीं मिलेगी, तो भैया उनको दिखा देना, हमारी वीडियो सेंड कर देना कि बोल देना कि यदि अनुपलब्ध नहीं, अनुपलब्ध रहते हैं, नहीं मिलते हैं एक सर्विसमैन, तो उनकी जो सीटें हैं वो सामान्य प्रक्रिया से भरी जाएगी और जो रिक्तियों की समान संख्या रहेगी उनको आगामी वर्ष के लिए भी जो है अग्रणित की जाए किया जाएगा, बैकलॉग में रखा जाएगा, ठीक है। ये नियम है। ये देखिए 27 फरवरी 2023 इस साल का नियम, इसमें भी बताया गया है राजस्थान सिविल सेवा भूतपूर्व सैनिकों का नियम उन्नीस सौ अकॉर्डिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर भूतपूर्व सैनिकों के लिए क्षैतिज आरक्षण किस प्रकार है, राज्य सेवा में पाँच परसेंट पाँच प्रतिशत, अधीनस्थ और मंत्रालयिक सेवा में बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत और चतुर्थ श्रेणी सेवा में पंद्रह प्रतिशत, ठीक है ना। ये देखिए इसमें इसमें इन्होंने बताया भी है, इसमें इन्होंने लिखा भी है। ये देखिए क्या लिखा है, राजस्थान सिविल सेवा भूतपूर्व सैनिकों का आमेलन नियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अकॉर्डिंग किसी भी भर्ती में, मान लीजिए नर्सिंग भर्ती में भूतपूर्व सैनिकों के पद रिक्त रह जाने पर उनको उसी वर्ष सामान्य पद्धति से भरा जाएगा। आपकी आंखें फाड़ फाड़ के देख लीजिए, बिल्कुल डंके की चोट पे कह रहा हूँ, जो भी चीज़ें बता रहा हूँ वो बिल्कुल एकदम सत्य होने वाली है, सत्य है भैया। किसी के नेता के चक्कर में ना आए, किसी भी अभ्यर्थी के चक्कर में ना आए, वो अर्ध पक्की जानकारी देते हैं, अर्ध कच्ची जानकारी देते हैं आपको, वो उनको नियम पता नहीं होते। ये देखिए, और उतने ही पदों के आरक्षण को अगली भर्ती के अगली भर्ती वर्ष में बैकलॉग के रूप में भी लिया जाता है। ये देखिए, यानी आपके आठ सौ छियासठ जो पोस्ट है नर्सिंग के, वो आपकी आपकी जाति में मिल जाएगी, जुड़ जाएगी आपकी, आपको मिल जाएगी, टेंशन वाले वाली बात नहीं है। उसी के बाद जो आठ सौ छियासठ पोस्ट है वो नए सिरे से वापस निकलेगी नई भर्ती के अंदर, ऐसा इस नियमों के अकॉर्डिंग कहा गया है। अब देखिए, अब चूंकि जो भी भर्ती होगी वो संशोधित नियम के अनुसार होगी और ऐसी स्थिति में पिछली भर्ती वर्ष की भूतपूर्व सैनिकों की रिक्तियों को वर्तमान भर्ती में प्रगवार लेते हुए प्रत्येक जारी किए जाने वाले विज्ञापन में भूतपूर्व सैनिकों की निर्धारित रिक्तियों के बैकलॉग को और वर्तमान में भरे जाने वाली रिक्तियों को पृथक पृथक दर्शाया जाएगा। ये देखिए, पृथक पृथक ही दर्शाया गया है। भूतपूर्व सैनिकों की जो पोस्ट है उनको पृथक दर्शाया गया है और जो आपकी अन्य पोस्ट है अनरिजर्व की उनको भी पृथक अलग से दर्शाया गया है। लेकिन ये जो भूतपूर्व सैनिकों की पोस्ट है ये इसी के अंदर समायोजित समायोजित है, जुड़ी हुई है, अलग से नहीं है, है ना। अनरिजर्व की जो तीन सौ चौदह पोस्ट है ये इनमें से ही निकलेगी आपकी, इनमें से ही निकल के आएगी और जो है ये जुड़ी हुई है, ये टोटल पोस्टें आपकी ही रहने वाली है अनरिजर्व की। चूँकि चिकित्सा विभाग में, नर्सिंग विभाग में एक सर्विस में नहीं होते भैया, मैं आपको बता दूं जानकारी के लिए। आगे देखिए, इसमें कहा गया है उदाहरण के तौर पे यदि किसी भर्ती में सौ पोस्टें हैं भूतपूर्व सैनिकों की, तो पिछली भर्ती में भरने से शेष रह गई थी यदि सौ पोस्टें, तो वो आरक्षण बैकलॉग के क्रम में इसी भर्ती में प्राप्त हुआ इनको। और अब चूंकि भूतपूर्व सैनिकों की रिक्तियों को प्रगवार इन्होंने कंपार्टमेंट कर कंपार्टमेंट वाइज कर दिया है, तो ऐसी स्थिति में जो आपकी सौ भर्तियां हैं उनका विभाजन वर्गवार इस प्रकार से इन्होंने किया है। एससी की सोलह है, बारह है, ओबीसी की है, ये देखिए। तो ये चीज़ें थी, उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। सीधी सी कहने का मतलब ये है जो ex servicemen की पोस्ट है आठ सौ छियासठ जो पोस्ट है आपकी नर्सिंग की, वो आप ही को मिलने वाली है। और ये नियम सभी भर्तियों के लिए है, चाहे लैब टेक्नीशियन हो, रेडियोग्राफर हो, फार्मासिस्ट हो, एएनएम हो, कोई सी भी पोस्ट हो, ठीक है ना। भूतपूर्व सैनिकों की पोस्टें आपको ही मिलेगी, ऐसा नहीं है ये अगले साल के लिए चली जाएगी। हाँ, अगले साल के लिए जाएगी, लेकिन वो नई सिरे से निकल के आएगी, नई भर्तियाँ निकल के आएगी, और ये जो पोस्ट है ये आपको मिल जाएगी, है ना। ये काफ़ी सारे लोगों को नियम याद है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों को नियम याद नहीं है। और काफ़ी सारे नर्सिंग नेता ऐसे होते हैं जिनको जानकारी नहीं पता होती, नर्सिंग अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जिनको जानकारी नहीं पता होती, नर्सिंग के टीचर्स ऐसे होते हैं जिनको जानकारी पता नहीं होती। तो कृपया करके ये वीडियो उन तक सेंड कीजिए जिसमें उनको ये दोनों नियम देखने को मिले, कार्मिक विभाग के इसी साल का सत्ताईस फरवरी का, और ये जो एक और नियम है आपका सात दिसंबर दो हज़ार बाईस का, ठीक है। ये जानकारी आपको मिले। और ये पूरा पीडीएफ भैया हमने हमारे TELEGRAM ग्रुप पर भी डाल दिया है, SALISH NURSING ACADEMY। मैं आपसे बोलता हूँ ज्वाइन कीजिए SALISH NURSING ACADEMY। और हमारा WhatsApp channel भी है, यहाँ पर भी हमने डाल दिया है, हमने नया बनाया है हमने SALISH NURSING ACADEMY। WhatsApp पे जाइए, चैनल में जाकर सर्च कर लीजिए, या फिर इसी वीडियो के नीचे आपको हमारे तमाम प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे, आप जरूर ज्वाइन करें, है ना। तो ये चीज़ें थी आपकी। टोटल पोस्टें यहाँ पे आठ सौ छियासठ है भूतपूर्व सैनिकों की, जो कि इसी के अंदर जुड़ी हुई है पहले से ही। एक्स्ट्रा ना जोड़े कि सात हज़ार बीस पोस्टों में तो सर हम तो आठ सौ छियासठ पोस्टें जोड़ दे तो लगभग ये तो मज़ा आ गया, हमें तो हमें तो मज़ा आ गया, सात हज़ार आठ सौ छियासी पोस्टें हो गई है तो हमारी। ऐसा नहीं है भैया, सात हज़ार पोस्टें ही है आपकी टोटल, और इसी के अंदर आपकी जो है भूतपूर्व सैनिकों की पोस्टें घुसी हुई है, है ना। समझा रहा हूँ आपको देसी भाषा में, ये चीज़ें हैं। उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। आप खुश हो जाइए कि भूतपूर्व सैनिकों की पोस्टें आपको ही मिल रही है। मैंने आपको पूरा गणित समझा दिया, फिर भी कोई गलती हो गई है तो आप हमें जो है विचार बता सकते हो, आपके हमें सलाह दे सकते हो, कमेंट कीजिए वीडियो के नीचे। धन्यवाद दोस्तों, अभी के लिए सिर्फ इतना ही।